हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे आर के वाई टेक्निक चैनल पर। SSC MTS की 9 मई की फर्स्ट शिफ्ट के सारे क्वेश्चंस आपके लिए लेकर आ चुके हैं। तो रिक्वेस्ट है आप लोग वीडियो को पूरा देखिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। आपको टेलीग्राम चैनल पर इसकी pdf मिल जाएगी, तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम की लिंक होगी, आप लोग वहां से ज्वाइन कर सकते हैं। क्वेश्चन है, कोशिका भित्ति का कार्य क्या है? कोशिका भित्ति का मुख्य कार्य कोशिका को एक निश्चित आकार प्रदान करती है एवं प्रोटोप्लाज्म की रक्षा करती है। यह आपकी जो है कोशिका भित्ति का कार्य है। यह कोशिकीय द्रव्य एवं कोशिकीय झिल्ली को बाह्य आघातों से रक्षा करती है। कोशिका भित्ति मुख्यतः सेलुलोज नामक पदार्थ की बनी अत्यंत दृढ़ होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, जो कि आपके SSC MTS के फर्स्ट शिफ्ट में आया हुआ है। क्वेश्चन है, समान नागरिकता किस अनुच्छेद से संबंधित है? यह क्वेश्चन आपके बहुत इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों आपको बता दिया जाए, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 44 में के भाग 4 में समान नागरिकता संहिता का स्पष्ट रूप से उल्लेख किया गया है। अनुच्छेद 44 कहता है, राज्य जो है भारत के पूरे क्षेत्र में नागरिकों के लिए एक समान नागरिकता संहिता की सुरक्षा जो है सुरक्षित प्रदान करने के लिए प्रयास करता है। तो दोस्तों यह इससे संबंधित है। क्वेश्चन है आपका दोस्तों, 2011 में सबसे ज़्यादा जनसंख्या किस राज्य में थी? तो दोस्तों यह क्वेश्चन भी आपके जनगणना से बहुत ही रिपीट हो रहे हैं, तो आप लोग देख लीजिएगा। तो दो, दोस्तों आपको बता दिया जाए, 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश की जो आबादी थी आपकी, वह मेरे प्यारे दोस्तों आपकी इतनी थी। जनसंख्या वाला जो है सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाला भारत का सबसे अधिक आबादी वाला राज्य जो जिसमें बना यह आपका कौन सा बना? उत्तर प्रदेश बना। भारत की लगभग 16.51% आबादी उत्तर प्रदेश में रहती है, याद रखिएगा। तो दोस्तों अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। चलिए क्वेश्चन है दोस्तों, जिम कार्बेट नेशनल पार्क कहाँ पर है? या तो इनमें से क्वेश्चन पूछा था दोस्तों, जिम कार्बेट कहाँ पर स्थित है, या तो नेशनल का जो है पूछा था पार्क कहाँ पर स्थित है। जिन लोगों ने एनालिसिस में क्वेश्चन को बताया है, पेपर देकर आए हैं, शायद सही से क्वेश्चंस नहीं बता पाए हैं, तो इसलिए आपको यह बता दिया गया है। दोस्तों आप लोग देख लीजिएगा कि जिम कार्बेट नेशनल पार्क जो है आपका नैनीताल डिस्ट्रिक्ट के रामनगर उत्तराखंड में स्थित है, याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर करिएगा दोस्तों। क्वेश्चन है आपका, गैस और हवा किससे मापा जाता है? तो दोस्तों आप लोग इस क्वेश्चन का आंसर जरूर करिएगा कि गैस और हवा जो होती है वह किससे मापा जाता है। तो दोस्तों एनोमीटर जो है, एन, एनीमोमीटर वायुमंडल में वायु प्रवाह की चाल को मापने के लिए एक उपकरण है, याद रखिएगा। चलिए क्वेश्चन है दोस्तों आप सभी का, महाराष्ट्र का लोक नृत्य क्या है? तो दोस्तों महाराष्ट्र का लोक नृत्य लावणी जो है वह आपका बार बार एग्जाम में पूछा जा रहा है, तो आप लोग नृत्य से सारे क्वेश्चंस जो है अपने क्लियर कर लो। आप लोग अभी तक नहीं किए तो हमारे जो है चैनल पर नृत्य से रिलेटेड बहुत सारी वीडियो पड़ी हुई है, तो आप लोग सारी वीडियो को देखिए और जनगणना की भी पड़ी हुई है तो देख लीजिए उसको, आपके इससे क्वेश्चंस बार बार रिपीट हो रहे हैं, बार बार कहा जाता है, आप लोग देख लीजिए। चलिए क्वेश्चन है दोस्तों आप सभी का, क्वेश्चन है दोस्तों, शीश महल का निर्माण किसने करवाया था? तो दोस्तों शीश महल का निर्माण जो आपके मुगल शासक ने अपने शासन के दौरान कई ऐतिहासिक इमारतों का निर्माण कराया था। आपके जो फौजदार थे इन्होंने क्या किया था, मुगल शासक के शासक ने अपने शासन के दौरान ऐतिहासिक इमारतों का बहुत निर्माण कराया था। फौजदार खान द्वारा बनाई गई ऐतिहासिक धरोहर में से यह शीश महल जो है आपकी एक है। यह यहाँ का शीश महल शहर के बीचों बीच बने इस शीश महल का निर्माण जो हुआ था आपका उन्नीस सौ इकहत्तर में हुआ था, याद रखिएगा सभी लोग। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर करिएगा दोस्तों। आपका क्वेश्चन है, पूछा गया था क्वेश्चन, पीएम जन धन योजना सबसे ज़्यादा खाते किस राज्य में है? पीएम जन धन योजना के सबसे ज़्यादा खाते किस राज्य में है? तो दोस्तों यह खाता जो सबसे ज़्यादा है उत्तर प्रदेश राज्य में है, याद रखिएगा उत्तर प्रदेश राज्य में है। चलिए वेरी गुड, सभी लोग एक बार वीडियो को लाइक करिए यदि नहीं किया है। क्वेश्चन है दोस्तों आप सभी का, हाइड्रोमीटर से क्या मापा जाता है? हाइड्रोमीटर से क्या मापा जाता है? तो दोस्तों हाइड्रोमीटर मीटर से आपको बता दिया जाए, हाइड्रोमीटर एक उपकरण है जिसका उपयोग विशिष्ट गुरुत्वाकर्षण को मापने के लिए किया जाता है। किसको मापने के लिए? विशिष्ट गुरुत्वाकर्षण को मापने के लिए हाइड्रोमीटर का उपयोग किया जाता है। चलिए क्वेश्चन है दोस्तों आपका, हरिवंश राय बच्चन की आत्मकथा कौन सी है? तो दोस्तों हरिवंश राय बच्चन की आत्मकथा जो है इन दी इन दी आफ्टरनून, दोस्तों in the afternoon of the time, ये जो है हरिवंश जो है हरिवंश राय बच्चन की आत्मकथा है, याद रखिएगा सभी लोग। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर करिएगा सभी लोग। दोस्तों क्वेश्चन आपका, तुजुक ए जहांगीर किसने लिखा? तुजुक ए जहांगीर किसने लिखा? तो दोस्तों मुगल बादशाह जहांगीर ने आत्मकथा तुजुक ए जहांगीरी लिखी। यह जो है आपकी फारसी भाषा में लिखी गई है, याद रखिएगा। तुजुक ए बाबरी पूछ लेता है यदि आपके एग्जाम में किस भाषा में लिखी है, तो यह फारसी भाषा में लिखी है। इसे जहांगीर नामा भी कहा जाता है, याद रखिएगा सभी लोग, इसे जहांगीर नामा भी कहा जाता है। जहांगीर नामा का पहला महत्वपूर्ण मुद्रित संस्करण सैयद अहमद द्वारा अठारह सौ तिरसठ ईस्वी में गाजीपुर में मुद्रित किया गया था। चलिए मेरे प्यारे दोस्तों, आप लोगों के लिए इतनी मेहनत की जाती है तो प्लीज़ अपना प्यार और सपोर्ट दिखाते रहिएगा, और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए मेरे प्यारे दोस्तों, एक सब्सक्राइब जरूर करिएगा आप लोग, और वीडियो में एक प्यारा सा कमेंट जो है आप लोग लिखना बिल्कुल ना भूलें। तो दोस्तों प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करिएगा। आप लोग जो है जितने भी ज़्यादा व्यूज़ आते हैं उन्हीं चैनल को सपोर्ट करते हो, तो आप लोग एक जो है छोटे क्रिएटर का भी सपोर्ट करिए। आपको क्वेश्चंस तो वही देते हैं जो भी एक बड़े चैनल्स देते हैं, तो प्लीज़ आपसे हाथ जोड़कर निवेदन है कि सपोर्ट करिए, वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।